Very good evening and very very warm welcome back. आप सभी दोस्तों का स्वागत है। आज हम दोस्तों बात करने वाले हैं सिक्स्थ ऑफ October के daily news analysis current affairs के ऊपर। क्लास को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि जिस भी कार्य को शुरू करो उसे सफलता तक लेके जाना कहीं ना कहीं जीवन की अनिवार्यता बना दो, ये थंब रूल बना दो कि सर जीतना है इस जर्नी में, और इस जर्नी में जब तक हम सफलता का बेसिकली जो है रूप नहीं देख लेते, जब तक हम सक्सेस नहीं देख लेते अपने जीवन में, हम लौटने वाला नहीं। मतलब हथियार नहीं डालने हैं बीच में, और कंसिस्टेंसी, सततता से बेसिकली जो है अपने गोल के लिए लगातार निरंतर, भले ही हर रोज धीमे धीमे चलिए पर अपने लक्ष्य की तरफ निरंतर चलते रहिए। ऐसे ही कुछ शब्द जो है स्वामी विवेकानंदा का जो मंत्र कहीं न कहीं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने भी अपने जीवन में उतारा था। उन्होंने कहा था कि स्वामी विवेकानंद से जो हम सीख सकते हैं वो ये है, डिफीट द डिफीटिस्ट टेंडेंसी। कि सर जो ये आपके पास में डिफीटिस्ट टेंडेंसी होती है कि सर हार सकते हैं या हार जाएंगे या हार मान लेंगे, यह शब्द अपने शब्दकोश से निकाल दीजिए। It is always with me and the great philosophy and advice which Lord Krishna gave to the Arjuna always comes to me whenever I am in trouble. So आपको भी अपने जीवन के अंदर कुछ शब्दों को जो है आपके जीवन का आदर्श बनाना चाहिए, दर्शन बनाना चाहिए। वही कहीं ना कहीं जो है आपको जो लो पॉइंट्स हो, जो डिप्रेशन वाले पॉइंट्स हो, जो कहीं ना कहीं आपके पास में निगेटिव पॉइंट्स है आपकी लाइफ में जब आप फेस करेंगे, उनसे बाहर निकालेगा। बस जीवन में हार नहीं माननी है, ये डिफिटिस्ट टेंडेंसी है उससे बाहर आना है, है ना। तो एक विनर एटीट्यूड आपके अंदर होना चाहिए। And we all are community, और इस समुदाय में बेसिकली हम सब एक ही लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। किस तरीके से आने वाले CSC exam, civil service exam के अंदर हम अपने कैंडिडेचर को और स्ट्रांग करें, और उसके लिए यह सेशन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। आज चार October को हम लोग पढ़ने वाले हैं साहित्य का नोबल, फिर यमुना और सतलज के इंटरलिंकेज से रिलेटेड क्या कंफ्लिक्ट्स हैं, है ना, केरला के बेकल फोर्ट पर्यटन से रिलेटेड एक आर्टिकल देखेंगे, इंडो मालदीव बायलैटरल रिलेशन के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, और इंडिया में सेंसरशिप की जो व्यवस्था है, सेंसरशिप की जो व्यवस्था है उसको थोड़ा सीखेंगे, जानेंगे, समझने की कोशिश करने वाले हैं। राइट, क्लास की पीडीएफ आपको कहां मिलती है? टेलीग्राम के ऊपर। टेलीग्राम पे ये क्लास खत्म होते ही Jagdish underscore Jangid one two three इस टेलीग्राम हैंडल पे मिलने वाली है, number one. At the same time आपको कोई भी आंसर राइटिंग या कोई भी क्वेरी है तो आप यहाँ पे क्वेरी पूछ पाएंगे जेजे सर पीडब्ल्यू यूपीएससी पे। ठीक है दोस्तों, With this being said, we are moving ahead in today's class. और आज की क्लास में एक मेंस के डिस्कशन के लिए हम एक एडिटोरियल आज आपके सामने डिस्कस कर रहे हैं, defusing the ticking time bomb called the diabetes. Diabetes, मधुमेह, मधुमेह रोग के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। अच्छा, ये लिख कौन रहे हैं आर्टिकल? यहाँ पे एक सीनियर पेडिट्रिशियन है अरुण गुप्ता जी। इन्होंने बेसिकली जो कन्वीनर है न्यूट्रिशन एडवोकेसी के लिए, पब्लिक इंटरेस्ट के लिए लिखते हैं, और पहले ये फॉर्मर मेंबर भी रह चुके हैं। देखिए, प्रधानमंत्री जी की जो कहीं ना कहीं काउंसिल रहती है, former prime member of the PM's council on India's nutrition challenges. तो बहुत ही महत्वपूर्ण यह आर्टिकल है दोस्तों आपके सामने, और इसको थोड़ा सा सीखने का, समझने का आज हम कोशिश चेष्टा करने वाले। So defusing the ticking time bomb called the diabetes. तो यहाँ पे हेल्थ सेगमेंट में बेसिकली इसको पढ़ेंगे जीएस पेपर टू के अंतर्गत, है ना, उसके संदर्भ में। अब इस टिकिंग बॉम्ब को कैसे हम निष्क्रिय कर सकते हैं? क्योंकि अगर सर यह हेल्थ डिजीज जो है, यह क्या कोई आपके पास में कोई बैक्टीरिया या कोई वायरस या कोई वाटर बॉर्न डिजीज है? नहीं सर, मतलब ये संक्रामक नहीं है, इट इज जो हो कम्युनिकेबल, ये नॉन कम्युनिकेबल है। तो they are called as NCDs, non communicable disease, है ना, असंक्रामक बीमारियां जो होती है। मतलब यह बीमारी किसी मच्छर के, किसी जीवाणु के संक्रमण से नहीं फैल पा रही है, यह आपके जीवन के लाइफस्टाइल के कारण फैल रही है, है ना, आपकी जो ईटिंग हैबिट्स हैं उनके कारण फैल रही है। क्या यह याद रखा जा सकता है? डेफिनेटली। आगे बढ़े दोस्तों, लेट अस अंडरस्टैंड। अभी जून 2023 को एक स्टडी, एक अध्ययन किया गया है मद्रास डायबिटीज रिसर्च फाउंडेशन के द्वारा, आईसीएमआर के साथ में मिलके, और यहाँ पे आपका जो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय है उन्होंने भी बेसिकली इसमें योगदान दिया। क्या बताते हैं कि भारत की आबादी का टोटल ग्यारह प्रतिशत, साढ़े ग्यारह प्रतिशत जो है, मतलब लगभग दस करोड़ से भी ज्यादा आबादी जो है वो डायबिटीज की शिकार है, और पंद्रह परसेंट मतलब फिफ्टीन परसेंट की जो हमारी पॉपुलेशन है, मतलब तेरह करोड़ से ज्यादा, तेरह साढ़े तेरह करोड़, वो प्री डायबिटिक है। प्री डायबिटिक का क्या मतलब हो गया कि सर ब्लड में ग्लूकोज लेवल जो है वह ऑलरेडी उच्च देखने को मिल रहा है, है ना, ब्लड ग्लूकोज लेवल जो है ऑलरेडी हाई है। अगर इन्होंने कहीं के अपनी लाइफस्टाइल को नहीं बदला, अपने खान पान को नहीं बदला, अपनी जीवन शैली को नहीं बदला, तो यह भी मधुमेह की ग्रास, ग्रास बन जाएंगे, यह भी डायबिटीज के पेशेंट बन जाएंगे। प्री डायबिटिक है तो दस करोड़ के करीब जो है डायबिटिक पेशेंट है और तेरह करोड़ से भी ज्यादा प्री डायबिटिक पेशेंट है। इसका मतलब हो गया कि सर लगभग आपके पास में it also found that eight twenty-eight percent of the population would be considered to be obese as per the BMI measure. BMI होता है body mass index, body mass index, है ना, आपकी हाइट के अनुसार आपका कितना वेट है, आपकी हाइट, एज, है ना, आपकी ऊंचाई कितनी है, आपकी आयु कितनी है और आपका वेट कितना है, इन तीनों चीजों को कैलकुलेट करके एक इंडेक्स निकाली जाती है, इसको बीएमआई मेजर कहा जाता है। और ये बता रहे हैं कि सर आप भारत के अंदर देख पा रहे हो कि ये ग्यारह परसेंट और ये पंद्रह परसेंट, लगभग सर पच्चीस परसेंट लोग तो डायबिटीज है और अट्ठाईस परसेंट लोग जो ओबेस हैं। ओबेस का क्या मतलब हो गया सर आपके पास में? मोटापा।
मोटापे से ग्रसित हैं सर लगभग 28% भारतीय जनसंख्या, भारतीय जनसंख्या 28% जो है बेसिकली मोटापे से ग्रसित है आपके पास में। So defusing the ticking time bomb के ऊपर बेसिकली अरुण गुप्ता जी एक सीनियर पीडियाट्रिशियन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल लिख रहे हैं। इससे एक इंसाइट मिलेगी हेल्थ सेक्टर के लिए जो आप यूपीएससी, पीएससी व अन्य एग्जामिनेशंस में प्री और मेंस दोनों में यूज कर पाएंगे। डायबिटीज एक एपिडेमिक है दोस्तों भारत के अंदर देखा जाए तो, ठीक है ना। यहां पे विश्व के अंदर कई लाखों की संख्या में आपके पास में है ना, जैसे सात करोड़ इकतालीस लाख चौरानवे हजार जो हैं 2021 में फैले हुए आपके पास में, लगभग इतनी जनसंख्या जो है, अ, भारत के अंदर जो है वो डायबिटीज में थी 2021 में, और अभी तो ये और बढ़ चुकी है आपके पास में। 1 in 12 Indian is living with the diabetes, second highest in the world, है ना। और लगभग आपके पास में महिलाओं में ये रोग ज्यादा देखने को मिल रहा है, पुरुषों में भी देखने को मिल रहा है। और 12.1%, 12.1 million people with the diabetes are a, are below the age 65, मतलब सर पैंसठ की उम्र से, पैंसठ की एज से पहले ल-, ही लोगों को ये हो जा रहा है, है ना। और अगर आपको डायबिटीज है तो अब आपको क्या करना होगा, डॉक्टर को कंसल्ट करना होगा, है ना, आपकी बॉडी में ग्लूकोज हाई ना चला जाए, और ये मधुमेह के टाइम बेसिकली तो आपको बेसिकली दवाइयां लेनी होगी। तो ऑन एन एवरेज अगर मैं औसतन देखूं तो आदमी जो है 10,000 से लेकर के 13,000 की दवाइयां सालाना कंज्यूम करता है। अब ये डेटा तो सरकारी आंकड़ा है, अगर देखा जाए तो मेरे परिवार में बेसिकली 2-4 डायबिटीज पेशेंट्स हैं, मैंने देखे हैं अपने परिवार कम्युनिटी के अंदर, तो सर वो इतना तो महीने का खर्च कर दे रहे हैं। आज के आधुनिक युगों में ये जांच कराओ, ये जांच कराओ, ये कराओ, वो फला कराओ, ये दवाई चेक करो, ये दवाई अलग आएगी, दवाई बदल दी जाती है, और भाई साहब ये 5-10 हजार तो महीने का बिल होता है, नॉर्मल है मधुमेह वालों के लिए। तो यहाँ पे मधुमेह जो है, डायबिटीज है, वो दो प्रकार की होती है, टाइप 1 और टाइप 2। और यहां पे याद रखने की कोशिश करना है कि डिफरेंस आपको पता होना चाहिए टाइप 1 में और टाइप 2 के अंतर्गत। पहले ये क्यों होती है, किस एज में होती है, रिस्क फैक्टर क्या है, इनके गुण क्या होंगे, कैसे रोका जाएगा, क्या ट्रीटमेंट होगा। टाइप 1 टाइप 2 दोनों समझ लीजिए। सबसे पहले अगर आपकी बॉडी जो है वो पैंक्रियास के अंदर एक हार्मोन बनाती है जिसको कहा जाता है इंसुलिन। अगर यह इंसुलिन हार्मोन जो है बराबर काम करेगा तो जब आप खाना खाएंगे तो आपकी बॉडी के अंदर जो ब्लड ग्लूकोज लेवल है वह कंट्रोल में रहेगा, ग्लूकोज लेवल कंट्रोल में रहेगा, ठीक है ना। पर अगर आपकी बॉडी जो है, body is no longer able to produce insulin, अगर ये इंसुलिन नहीं बना पा रही है तो टाइप 1 डायबिटीज होता है। टाइप 2 कब होता है? ये body still produce insulin, insulin बन तो रहा है पर इनफ नहीं बन रहा है, है ना। और जो बन रहा है वो एफिशिएंटली अपनी दक्षता से इंसुलिन पे काम नहीं कर, ग्लूकोज पे काम नहीं कर पा रहा है। मतलब टाइप 2 का क्या मतलब हुआ कि सर इतना इंटेंस नहीं है, टाइप वन ज्यादा इंटेंस है, टाइप टू का मतलब हो गया सर इंसुलिन जो है सौ प्रतिशत मात्रा में नहीं बन रहा है, चालीस पचास साठ प्रतिशत बन रहा है, या जो बन भी रहा है वह इतना एफिशिएंट नहीं है, इतना कारगर नहीं है कि वो सर ग्लूकोज को कंट्रोल कर पाए। अब इसमें एज का भी देखिए कि सर जो टाइप वन डायबिटीज होती है ना, वो जनरली बेसिकली जो है किसी भी आयु वर्ग में हो सकती है। जनरली देखा जाए तो ये बच्चों में मतलब छोटी एज से ही बेसिकली देखी जाती है, चिल्ड्रन लेवल पे, है ना, बट ऐसा कुछ नहीं है, हार्ड एंड फास्ट नहीं, किसी भी एज में हो सकती है। जबकि टाइप टू है वह it can develop at any age, but most common होती है पैंतालीस के बाद में, पैंतालीस की एज के बाद में, है ना। अब पैंतालीस की एज के बाद में क्या होता है भैया कि पैंतालीस की एज के बाद में आपका लिविंग स्टैंडर्ड अलग हो जाता है, आप जीवन में रिलैक्स अवस्था में चल रहे होते हैं उस वक्त, है ना। आपके बहुएं हैं, आपके बेटे हैं, आपके बच्चे हैं, आप बेसिकली व्यापार में भी बेसिकली हैं या नौकरी में भी हैं, तो you are at a relaxing position. आप जीवन में जितना हार्डवर्क करेंगे उतना ही ज्यादा बेहतर है। और यहां पे आते आते आप अपना जीवन स्तर भी, लाइफ स्टाइल थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, काफी स्ट्रेस आ जाता है पैसे को लेकर के, है ना, परिवार को लेकर के, समाज को लेकर के, नौकरी को लेकर के, काफी सारी और भी चीजें हो सकती है। वो स्ट्रेस के कारण नंबर वन, और आपके पास में कई बार जो है ओवर रिलैक्स के कारण भी, तो दोनों ही चीजें मारती है। अति सर्वत्र वर्जयते, ज्यादा टेंशन तो डायबिटीज, ज्यादा रिलैक्स तो भी डायबिटीज। मतलब आपको मध्यम मार्ग पे चलना होगा, आपको कहीं ना कहीं हार्मोनियस लाइफ जीनी है तो मध्यम मार्ग पे चलना चाहिए। सर रिस्क फैक्टर क्या है? डायबिटीज टाइप वन जो है जनरली फैमिली हिस्ट्री से होती है, यानी पापा, दादा, दादी, मम्मी किसी को तो हुआ था तो आपको भी हो सकता है, है ना, जो, अ, हेरिडिटरी जिसको कहा जा सकता है। और टाइप टू है वो जनरली क्यों होता है, आपकी बॉडी इनएक्टिव है, आप ज्यादा जो है फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं। दूसरा, आप जो है ओबेस हो चुके हैं, आप जो है मोटापे से ग्रसित है, और या फिर आपके पास में ब्लड प्रेशर की, है ना, आपके पास में high blood pressure, low blood pressure की समस्या है, तब बेसिकली जो है टाइप टू होती है। तो टाइप टू मतलब समझ में आ रहा है, टाइप वन समझ में आ रहा है। और यहां पे टाइप वन होता है तो क्या होता है, डायबिटीज के अंदर सबसे भ-, भयंकर जो है वो आंखों के ऊपर इंपैक्ट पड़ता है। मतलब सर आपका जो विजन है, आपकी जो दृश्य शक्ति है वो ब्लरी हो जाएगी, जो विजन ब्लरी हो जाएगा, धुंधला दिखने लगेगा आपको, है ना। बार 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 आप यूरिनेट करने के लिए, पेशाब करने के लिए जाएंगे, और आपकी जो एपेटाइट है, खाने की क्षमता है वो बढ़ जाएगी। नॉर्मली जो है आपके पास में आप खाना खाएंगे तो दो चार पांच चपाती खाएंगे, और डायबिटीज वाला बंदा जनरली ये देखा गया है कि उसको लगता है कि मैं कितना भी खा लूं मेरी एपेटाइट खत्म नहीं हो रही, तो वो उसके लिए पांच सात दस रोटियां तो नॉर्मल होती हैं भाई, है ना। थर्स्ट, उसको प्यास भी ज्यादा लगती है, ज्यादा पानी पिएगा, ज्यादा खाना खाएगा, बार बार यूरिनेट करेगा, है ना। मूड चेंजेस होंगे, इरिटेबिलिटी होगी, क्योंकि सर ग्लूकोज बॉडी के अंदर ब्लड में जितना ग्लूकोज का हाई लेवल होगा ना, वैसे ही हमारा बेसिकली बायोकेमिस्ट्री भी चेंज होता है, हमारे कॉग्निटिव मूड भी चेंज होते हैं, इरिटेबिलिटी होती है। और जिसको टाइप वन है उसकी बॉडी में थकान ज्यादा होगी, है ना। अगर उसको बेसिकली आप पचास सीढ़ियां चढ़ा दो, बीस सीढ़ियां भी चढ़ा दो लगातार, पसीने पसीने होकर के उसको पहले पानी पीना पड़ेगा, बैठना पड़ेगा उसको, ठीक है ना। तो यहां पे अनएक्सप्लेन्ड वेट लॉस होता है। अचानक बेसिकली क्या होगा कि बारह महीने वो चल रहा है, ठीक चल रहा है, फिर अचानक एक महीने जो आएगा उसका दस पंद्रह बीस किलो वेट लॉस हो गया। किस कारण? टाइप वन डायबिटीज के कारण।
है ना। अब टाइप टू के क्या है, तो टाइप टू में भी सर पानी ज्यादा पिएगा वो आदमी, खाना ज्यादा खाएगा आदमी, पर सर पूरी बॉडी पे डार्क पैचेस हो जाएंगे, आर्म पिट्स पे, नेक पे, है ना, हाथों पे, शरीर पे जो है काले काले चकते से बन जाते हैं आपके पास में। फ्रिक्वेंट यूरिनेशन होगा, फ्रिक्वेंट यूरिनेशन, ज्यादा पानी पिएगा तो वो यूरिनेट भी ज्यादा करेगा। ब्लरी विजन, डायबिटीज में बेसिकली आई साइट जो है वो जरूर प्रभावित होगी। टायर्डनेस, वीकनेस जो है वो वन में है, वो टू में भी देखने को मिलेगी। और वेट लॉस भी होता है कई देख, कई लोगों में जो है आपको देखने को मिलेगा, पहले बहुत ठीक थे पर जैसे डायबिटीज डायग्नोस हुआ अचानक से वेट लॉस उनका बॉडी का होना शुरू हो जाता है। ये टाइप टू डायबिटीज भी, भी देखने को मिलता है। अब अगर मैं प्रिवेंशन की बात करूं, कैसे रोका जाए, तो कोई यहां पे नॉन प्रिवेंशन मेथड नहीं है, है ना। जबकि आप टाइप टू को रोक सकते हो, क्योंकि टाइप टू किस कारण हुआ था, आपकी इनएक्टिविटी के कारण हुआ था, ओवरवेट के कारण होता। वेट को कंट्रोल कर लो, बॉडी को थोड़ा एक्टिव कर लो, तो अगर हेल्दी लाइफस्टाइल जियोगे कहीं ना कहीं आपके पास में, तो आप अपने जीवन स्तर को बदल के टाइप टू का तो इलाज कर सकते हो। टाइप वन का कोई इलाज नहीं है। टाइप वन के टाइम तो आपका इलाज एक ही है कि आप ज्यादा से ज्यादा इंसुलिन के इंजेक्शन लीजिए, है ना, जैसे नीडल से, इंजेक्शन से, पैचेस से। आज तो आधुनिक काल के अंदर और और नई नए इंस्ट्रूमेंट्स बन गए, उसके थ्रू किया जा सकता है। और इसके अलावा टाइप, अ, अ, जो आपका टाइप टू डायबिटीज है, इसके लिए हेल्दी लिविंग है ना, वह बहुत ही आवश्यक है। अगर आप हेल्दी लिविंग में है तो बढ़िया है। और इसमें रीजन क्या बताया गया कि सर इंसुलिन कम मात्रा में बन रहा है, सपोज सौ की जगह वह अस्सी परसेंट या सेवेंटी परसेंट ही बन रहा है, तो जो बीस तीस परसेंट कितना कम बन रहा है उस, उसके अनुसार जो है आप इंसुलिन ले सकते हैं। खाली सब्सटेंशिएट ऑगमेंट करने के लिए, जो क्षति है पूर्ति करने के लिए, कमी को पूरा करने के लिए आप इंसुलिन के इंजेक्शन ले सकते हैं। और कहीं ना कहीं अगर आप हेल्दी लिविंग रहे, है ना, आप योगा करें, आप कहीं ना कहीं जो है रनिंग करें, आप थोड़ा सा बेटर लिविंग स्टैंडर्ड रखें आपके पास में, ग्लूटेन फ्री खाना खाएं आपके पास में, तो ज्यादा बेहतर हो सकता है, है ना। तो ये, ये समझ में आया। तो टाइप वन टाइप टू दोनों चीजें समझ में आई सबको। किन किन स्टूडेंट्स ने आज पहली बार टाइप वन और टाइप टू के अंदर विभेद समझा है? भारत के अंदर यह माना जा रहा है कि sir diabetes type one type two को मिला करके दस करोड़ से भी ज्यादा पेशेंट है, तेरह करोड़ से ज्यादा पेशेंट भविष्य के अंदर डायबिटीज हो सकती है, प्री डायबिटिक लेवल के ऊपर है। अट्ठाईस परसेंट भारत की आबादी जो है वह मूलतः देखा गया कि वह ओबेस है, मतलब टाइप टू डायबिटीज के लगभग किनारे पे है, द्वार पे है। कुछ नई जानकारी सीखी, अपने पेरेंट्स को, अपने दोस्तों को भी बताओ, उनको भी सिखाओ टाइप टू क्या होता है, टाइप वन क्या होता है, भारत के क्या आंकड़े हैं और स्थिति क्या चल रही है। अब मतलब यह कहा जाता है कि सर अगर हमारी आबादी में करोड़ों लोग अगर इससे ग्रसित है तो सर यह नेशनल कहीं ना कहीं कंसर्न है, यह कहीं ना कहीं राष्ट्रीय चिंता का मुद्दा हो जाता है। और इसको बेसिकली हमें सॉल्व करने के लिए क्या पॉलिसी, क्या नीति हम लेके आते हैं। सर डायबिटीज के अंदर बेसिकली, अ, सारी चीजें वो तो हम समझ ही चुके हैं सर इसमें ग्लूकोज जो है वो आपकी बॉडी के अंदर enter the cell and, uh, used for the energy, glucose does not enter the cell and is start for the cell is start for the energy. अगर आप, अ, अ, इंसुलिन लेंगे तो ठीक है ना, और इंसुलिन का यूज यही होता है ना आपके पास बॉडी के अंदर ग्लूकोज को मेंटेन करेगा वो। अब consumption of the ultra processed food and the beverages, आप जनरली क्या करते हैं, कई बार मधुमेह और मोटापे की दर क्यों बढ़ रही है, क्योंकि सर आप ज्यादा से ज्यादा प्रोसेस्ड फूड खाते हैं, है ना। ज्यादा से ज्यादा पिज्जा है, बर्गर है, कोल्ड ड्रिंक्स है, है ना, बाहर का खाना है, बेवरेजेस है। अब इनके कारण जो है आपके पास में ज्यादा से ज्यादा डायबिटीज और मोटापा बढ़ रहा है, है ना। And these products including the carbonated drink, carbonated drink मतलब पानी के अंदर CO2 को मिक्स कर दिया जाता है, कार्बोनेटेड ड्रिंक है ना, सोडे की तरह यूज की जाती है जो जनरली पेप्सी है, कोका कोला है एटसेट्रा। यह इंस्टेंट सीरियल्स अगर लोग यूज करते हैं, सुबह सुबह क्या क्या एक पैकेट पड़ा है आपके पास में, सीरियल बाउल में डाला, दूध पैकेट है वो भी डाला, तो ये भी प्रोसेस्ड है, ये भी प्रोसेस्ड है, दोनों को मिक्स किया, हाथों हाथ पांच मिनट में नाश्ता तैयार और निकल लिया ऑफिस के लिए, है ना। तो सर यह आपके पास में स्नैक्स जो हुए, आपके पास में बिस्किट्स हैं, स्नैक्स हैं, चिप्स हैं, सुगरी बेवरेजेस हैं। अब सुगरी बेवरेजेस मतलब जो मीठी होती हैं आपके पास में, कोई जूस के नाम पे बेसिकली कुछ भी बेच रहा है, है ना। और यहाँ पे एटसेट्रा कई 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 सारी चीजें हो जाती हैं। They are aggressively marketed, often overshadowing the traditional diet. तो आपकी ट्रेडिशनल डाइट्स आज की तारीख में छोटे बच्चों को देखिए, छोटे बच्चों को chocolates, beverages, chips, process fruits, snacks कितनी आदत है उनको। अगर कहे कि बेटा लो तुम्हें जो है ना घी का चूरमा बना करके खिलाए दो, मुंह ना लगाए उसको, है ना, उसको चाहिए चिप्स और उसको चाहिए बेसिकली स्नैक्स, है ना, फ्रूटी चाहिए उसको। भाई उसको बताओ कि जब तुम 45 के हो जाओगे तो कभी भी यमराज भैंस पे बैठ करके तुम्हें लेने आ जाएंगे, तो आज ही से सुधर जाओ, अपने छोटे भाइयों को सुधारो, अपनी बड़ी बहनों को सुधारो, मम्मी पापा को भी ये मैसेज कन्वे करो और ये वीडियो आज सबको दिखाओगे। ये वीडियो आज बस लगा करके हाईएस्ट वॉल्यूम पे छोड़ देना है घर के अंदर, ताकि उन्हें पता चले कि आने वाले टाइम में हम भी डायबिटीज के रोगी बन सकते हैं, आप भी बन सकते हैं, मैं भी बन सकता हूं। तो हमें कहीं ना कहीं समय रहते हुए अपने जीवन शैली में परिवर्तन लाना चाहिए दोस्तों। Scientific evidence underscore the health risk associated with the diet rich in the ultra processed, uh, uh, foods, notably their potential to lead to the diabetes. के सर ये सारी चीजें जो खाते हैं ना, इसी कारण आदमी को डायबिटीज भी हो जाती है फ्यूचर में। अब mere 10% increase in the daily ultra processed food consumption elevate the risk of the type 2 diabetes. तो आप जो खान पान बेसिकली बेकार कर देते हो ना, इसलिए टाइप 2 डायबिटीज ज्यादा बढ़ जाता है आपके पास, लाइफस्टाइल से एसोसिएटेड वही है, ठीक है ना। और the damaging the effect of the ultra processing lies in the ability to distort the structure of the food while introducing the cosmetic additives, है ना। आप कलर दे रहे हो, आप फ्लेवर दे रहे हो, है ना, ताकि आप ज्यादा खाओ, क्योंकि ओरिजिनल जो चीज होती है, अब ये चीज याद रख लेना आप कि जो चीज आपकी जिह्वा के लिए, जुबान के लिए, जीभ के लिए, टंग के लिए कड़वी है, वो आपके हेल्थ के लिए अच्छी है, वो आपके ब्रेन के लिए अच्छी है, वो आपके ब्लड के लिए अच्छी है। पर जो चीज आपके लिए जुबान पे टेस्ट आ रहा है, जो चीज आपको अच्छी लग रही है जुबान पे, याद रख लेना उसको आंतों को पचाने के अंदर जो है भगवान राम और आपके पास में रहीम दोनों ही याद आते होंगे उसको उस वक्त, ठीक है ना। तो समझने की कोशिश करो, इससे बेसिकली हमको बचना होगा। We need to refrain and abstain from this flavours हो, एडिटिव्स हो, कलर्स हो, है ना। एनकरेज द ओवर ईटिंग, ताकि ज्यादा से ज्यादा आप खाओ, है ना। ये इनसे बचना है, वेट गेन से बचना है आपको। Ultimately elevate the risk of the diabetes and the chronic ailments, बीमारियां फैल जाएगी बॉडी के अंदर। तो मिनिमल प्रोसेस फूड क्या है? आप मक्का खाइए, पोटैटो खाइए, घर पे कैरेट खाइए, आप बेसिकली यहाँ पे ये खा सकते हैं, होल व्हीट खा सकते हैं, एप्पल है, मिल्क ये ले सकते हैं। अब प्रोसेस का क्या मतलब हुआ कि सर इसी कॉर्न को मैंने बेसिकली जो है प्रसंस्कृत किया है ना, इसमें से बेसिकली जो ये निकाला कॉर्न और कॉर्न को मैंने पैक करके अब मैं इसको हाथों हाथ नहीं बेच रहा हूं, ये अगले तीन महीने, छह महीने, बारह महीने तक मेरे शहर से, अगले राज्य से, अगले देश में पता नहीं कहां कहां बिकेगा, कब कौन खाएगा। कई बार तो इसके ऊपर मार्क भी नहीं होती, एक्सपायरी डेट है ना। फिर इसी पोटैटो से बेसिकली वो बेक्ड पोटैटो बना देते हैं, इसी से वो फ्रेंच फ्राइज बना देते हैं, इसी कैरेट से बेसिकली वो जूस बना करके बेचने की कोशिश करते हैं, फिर कैरेट का केक बना के बेचने की कोशिश करते हैं, है ना। ये दस दिन में बिकता है, ये सौ दिन भी बेसिकली आप बेच लीजिए इसको। होल व्हीट के अंदर बेसिकली आप फ्लावर बना देते हैं, आपके पास उसकी कुकीज और ये बिस्किट बना देते हैं, है ना। लास्ट में जो एप्पल है वगैरह वगैरह से आप एप्पल सॉसेज हैं या क्रीम्स बनाते हैं, है ना। फिर ये जेली बनाते हैं, आइसक्रीम बनाते हैं। तो सर ये चीज जो है वो बर्बाद करने वाली है आपको, ये सारी चीजें, क्योंकि ये अल्ट्रा प्रोसेस्ड है। प्रोसेस्ड इतना खतरनाक नहीं है, प्रोसेस्ड भी खा रहे हो ना आप तो इतना दुखी करने वाली चीज नहीं है, पर सर जो अल्ट्रा प्रोसेस्ड है ना वह बॉडी में diabetes, chronic ailment and specifically आपके पास में यस इन सारी चीजों को परेशानी में डाल देगी आपको। बिल्कुल। <clears throat> तो मोटापा, मधुमेह और उनका व्यापक प्रभाव देखें तो ओबेसिटी बढ़ेगी तो डायबिटीज बढ़ सकती है। It represent to just not an individual health but significant risk factor to the heart disease. तो सर किसी भी आदमी का मोटापा बढ़ा तो उसको क्या रिस्क है? उसको रिस्क है सर डायबिटीज हो सकता है, है ना। किसी भी आदमी को मोटापा और डायबिटीज दोनों बढ़ गया तो उसको रिस्क है कि सर उसको हार्ट से रिलेटेड बीमारियां भी बढ़ सकती हैं। तो यहां पे एसी के साथ में लाइटर फ्री, समझ रहे हो गोलमाल मूवी वाला डायलॉग, मतलब आप खाए जा रहे हो, खाए जा रहे हो और उसका पैसा दिए जा रहे हो मल्टीनेशनल कंपनीज को, और फिर डॉक्टरों को पैसा दिए जा रहे हो, और फिर बेसिकली जो है और दूसरे डॉक्टरों को पैसा दिए जा रहे हो। ये सारी चीजें क्यों हो रही है? Why this all thing happens, what is the reason behind it? Your living standard, आपका लाइफस्टाइल, आपका जीवन शैली। रिसर्च कहती है कि एक्सेसिव अगर आप अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड्स लेंगे, है ना, तो वहां विशेष रूप से जो चीनी मीठे पेय है आपके पास में, वो उनकी अत्यधिक खपत को बेसिकली जो है ज्यादा से ज्यादा जो मीठी चीजें खाएंगे तो आप टाइप टू डायबिटीज है या कार्डियोवैस्कुलर हार्ट से रिलेटेड जो समस्या है वो होगी आपको, मौतें भी होती हैं इसके कारण। Situation underscore the severity of the public health crisis and the potential to deteriorate the further in the addressed in the promptly and effectively. तो ये तीनों चारों चीजें जुड़ी हुई है। आदमी मोटापा पहला खा खा करके, फिर डायबिटीज, और डायबिटीज के कारण कोरोनरी हार्ट से related coronary artery disease CAD कहा जाता है, है ना, किडनी से रिलेटेड, है ना, नेफ्रॉन से रिलेटेड समस्या हो सकती है, न्यूरॉन से रिलेटेड समस्या होती है कि सर ये नाड़ी नस वगैरह खराब हो गई, है ना। आपके पास में सेरेब्रोवैस्कुलर एक्सीडेंट हो सकता है, स्ट्रोक आ सकता है किसी आदमी को, डायमेंशिया हो सकता है, उसको भूलने की बीमारी हो सकती है, भूलने की बीमारी भी पड़ती है। अच्छा, कितने स्टूडेंट्स हैं उनको ये लगता है कि सर आ, आ, भूलने की बीमारी पड़ रही है, है ना, तो लिविंग स्टैंडर्ड सुधार लो, आज से ही सुधार लो, अच्छा खाओ, स्वस्थ खाओ, अच्छा खाओ और स्वस्थ खाओ।
ठीक है, बिल्कुल बच्चा पार्टी। चलो <clears throat> अब ये एक ऐसी चीज है ना, कॉजेस ऑफ द ओबेसिटी जो है, आप किसी भी एज ग्रुप, किसी भी जेंडर ग्रुप में ज्यादा से ज्यादा फैट डाइट खाएँगे, आपके genetic reason, epigenetic reason, depression और सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस सारी चीजें प्रभावित हो सकती है। और ये सब चीजें मिला करके डायबिटीज और लास्ट में डायमेंशिया, डायमेंशिया भी हो सकता है। टाइप थ्री डायबिटीज के अंदर, डायबिटीज मेलिटस में डायमेंशिया हो जाता है। डायमेंशिया क्या क्या मतलब हुआ, आपने देखा होगा कि किसी भी आदमी को अगर डायमेंशिया हो चुका है तो वह मेमोरी लॉस होने लग जाता है, भूलने लग जाता है वो, है ना, he will forget, he will forget the things. चलो ये बेसिक सी चीजें हैं, हमको समझ लेना है इसको। तो in light of escalating public health, सार्वजनिक स्वास्थ्य के संकट को देखते हुए हमें नीति और नियामक कार्रवाई करना आवश्यक है। तो हमें कहीं ना कहीं पॉलिसी और रेगुलेटरी एक्शंस लेना चाहिए। However food industry resist the restrictions. अब आप लेके आना चाहते हैं, मोदी जी हैं, योगी जी हैं, अशोक गहलोत जो हैं, इस पे कानून बनाना चाहते हैं, पर जो फूड इंडस्ट्री है वो कहती है देखो मोदी जी आपने कहा था मैंने फैक्ट्री लगाई, योगी जी आपने कहा था रोजगार चाहिए हमने फैक्ट्री लगाई, अशोक गहलोत जी आपने कहा था हमने फैक्ट्री लगाई, अब आप कह रहे हो कि इसके अंदर ये ये चीजें यूज ही मत करो, तो सर हमारी चीजें बिकेगी नहीं, हमारा तो दिवालिया हो जाएगा। तो सर ये इंडस्ट्रीज जो होती है, खाद्य प्रसंस्करण स्पेसिफिकली जो फूड इंडस्ट्री, खाद्य उद्योग जो है, वह कहीं ना कहीं रेजिस्ट करते हैं, वह कहीं ना कहीं विरोध करते हैं अगर हम उस पर रेस्ट्रिक्शन लगा दें कि ऐसी चीजों को मार्केट मत करो, है ना। And often proposing the partnerships and the citing economic development as as stakeholder. वो तो कहते हैं कि सर अक्सर साझेदारी का प्रस्ताव करता है और ये कहते हैं कि सर ये आर्थिक विकास के अंदर हम भी हितधारक हैं, तो सर हमारा बिजनेस के हो आप कहीं ना कहीं क्या ना करो, बैन मत करो या रेस्ट्रिक्ट मत करो। Partnerships hinder the implementation of the robust regulation that could curtail the consumption of the ultra processed high food. तो food safety standard authority of India, जिसको एफ एस एस ए आई कहा जाता है, F S S A I, food safety से related standards authority of the India, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रेगुलेटर है आपके पास में, और यह रेस्पॉन्स करता है इस क्राइसिस के लिए। The crisis has been tepid and the slow progress on the introduction of the front of package labeling. आप जैसे सिगरेट के ऊपर लिख देते हैं कि सिगरेट पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, तो किसी को नहीं पता होता है हानि क्या होती है, लाभ क्या होता है, किसी को नहीं पता बेचारे को। तो अब फिर बेसिकली क्या किया नियामकों ने, बेसिकली रेगुलेटर्स ने उस सिगरेट के ऊपर एक आदमी जिसका कैंसर के कारण लंग कैंसर या फिर, अ, थ्रोट कैंसर या फिर, अ, कोई तरह का कैंसर होगा, उसका फोटो लगा दिया, चिपका दिया और बोल दिया कि साठ परसेंट तुम्हारे ऊपर लेबल लगना चाहिए कि ये खाने, ये पीने से सिगरेट, ये ऐसी सिचुएशन हो सकती है, ऐसी सिचुएशन हो सकती है। In the same way F S S A I भी बेसिकली कर सकती है कि जो अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड पैकेट है इनके ऊपर लेबलिंग करवाई जाए, बताया जाए कि भाई अगर तुम खाओगे तो ब्लड प्रेशर हो जाएगा, हार्ट डिसीज हो जाएगी, डायबिटीज हो जाएगा, डायमेंशिया हो जाएगा। पर लोग लिखने नहीं देते क्योंकि एफ एस एस ए आई ने अभी तक फ्रंट पैकेजिंग लेबलिंग की व्यवस्था को इंट्रोड्यूस ही नहीं किया, और इंट्रोड्यूस किया भी है तो बहुत ही स्लो प्रोग्रेस है उसका। तो physical activity is important for the health, it must complement the regulatory policy aimed at restricting market of unhealthy foods, beverages, incorporating the warning of the label. तो क्या सर खाली इन चीजों को वार्निंग देने से ही काम नहीं होगा, हमें कहीं ना कहीं शारीरिक गतिविधि को भी बेसिकली बढ़ाना होगा। हमारी बॉडी जो है जितना अगर मैं कहता हूं कि हर रोज आदमी को कम से कम 3000 कदम चलना चाहिए, कितने? 3000 स्टेप्स हर आदमी को हर रोज चलना चाहिए। और अगर मैं कहूं एक विद्यार्थी है तो 10 मिनट सुबह में और 10 मिनट शाम में उसको मेडिटेट भी करना चाहिए और रनिंग भी करना चाहिए। अगर जो विद्यार्थी इस काम को लगातार अपने 100 दिन तक कर लेता है तो उसका न्यूरोनल, न्यूरोनल नेटवर्क पूरा का पूरा चेंज हो जाता है, है ना। उसकी बॉडी डिटॉक्स होने लग जाती है, उसकी बॉडी के अंदर जो है एक्सरकाइंस डेवलप होने लग जाते हैं, न्यूरॉन्स रीजनरेट हो जाते हैं, बॉडी से टॉक्सिक्स हटने लग जाते हैं। मतलब सुबह शाम मेडिटेशन और रनिंग दोनों करो, 10-10 मिनट ही करो भले, ज्यादा नहीं, ठीक है, दैट्स इट। तो यहाँ पे फ्रंट लेबलिंग के लिए इंडिकेटर्स भी दिए जाने चाहिए कि सर ये इसका न्यूट्रिशन स्कोर क्या है, A B C D E है, है ना, यहाँ पे की होल लोगो है, है ना, यहाँ पे हार्ट हेल्थ लोगोज हैं, इससे बेसिकली पता चल सके हमको क्या ये हेल्दी है या नहीं है आपके पास में। So that is how you will be able to tell. Nutrition specific indicators जो है आप बताइए, फ्रंट लेबलिंग बताइए, ताकि आप एग्जैक्ट बता सको कि भाई इसमें इतना सॉल्ट, इतना शुगर है, इतना सैचुरेटेड लिपिड्स, इतना फैट है, इतनी एनर्जी है, इतनी कैलोरीज है, एग्जैक्ट बताइए। आप दूसरी कंट्रीज के अंदर हैं, यूके में है, आपके पास में ये लेबल्स हैं न्यूट्रिशन को लेकर, राइट, दैट्स इट। और एक यहां पे, अ, अ, आर्टिकल 123 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन क्या कह रहा है? To shield the public from the manipulative tactics of the food industry, the legal framework are even in the ordinance. Article 123 of the Constitution is imperative, है ना। तो आज आप होमवर्क में लिखने वाले हैं व्हाट इज आर्टिकल 123, संविधान का अनुच्छेद 123 क्या कहता है, उसके बारे में बताएंगे आप लोग। चलिए तो फिर है कि रूल रेगुलेशन लेके आओ, जनता को अवेयरनेस करो, है ना। और योगा, योगा से होगा वे फॉरवर्ड तो यही है आपके पास में, अल्ट्रा प्रोसेस फूड से, इनकी मार्केटिंग से, पॉलिसी से बचना है। रेगुलेशंस लेके आओ इनके ऊपर, लीगल मेजर्स लीजिए इनके खिलाफ अगर गलत कर रहे हैं तो। कमिटमेंट होना चाहिए आपके पास में सिटीजन्स के लिए, ठीक है ना। चलो कंक्लूजन जो है वो यही रहेगा। अब है आपके पास में नॉर्वे के जॉन फॉस हैं, इनको बेसिकली जो है इन्होंने नोबेल प्राइज अभी जीता है। अ, और यह नॉर्वे के जॉन फॉस जो हैं, whose play are among the most widely staged of any contemporary playwright in the world. इनको लिटरेचर, साहित्य के अंदर, है ना, इन्होंने ये बेसिकली क्या है आपके पास में, साहित्य के अंदर मिला है। समकालीन नाटककारों में सबसे व्यापक मंचन के लिए ये जाने जाते हैं जॉन फॉस। जॉन फॉस ये है भाई साहब, ये सुबह गाड़ी चला रहे थे तब इनको फोन करके बताया गया था कि भैया आप सेलेक्ट हो गए हो। जॉन फॉस नाटककार, साहित्य के अंदर, साहित्य के अंदर, ठीक है, कहां से बिलोंग करते हैं ये? साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2023 में नॉर्वेजियन लेखक जॉन फॉस या जॉन ओलव फॉस को दिया गया, उनके अभिनव नाटकों के और गद्य के लिए जो अनकही को आवाज देते हैं, है ना। तो यहाँ पे किसके लिए दिया गया? एक इनोवेटिव प्ले है आपके पास में, उनका नाम क्या है? For his innovative play and the prose which gave the voice to the unsayable. Unsayable जो चीजें नहीं बता जा सकती हैं, नहीं बोली जा सकती हैं, अनकही हैं, उनको आवाज देने की कोशिश की इन्होंने।
यमुना से कनेक्ट करने के लिए 214 किलोमीटर का था आपके पास में, ये पंजाब और हरियाणा से जाना था। 122 पंजाब में, बाकी का 90 किलोमीटर के करीब यह जो है आपके पास में हरियाणा का क्षेत्र है। अब अकालीस जो है आपके पास में उन्होंने एजिटेशन लॉन्च कर दिया, Kapuri Morcha against the construction of the canal. इस नहर से बेसिकली जो है आप पानी इधर नहीं ले जा सकते, पानी हमारा है, हमारे पास ही रहेगा। 1985 में राजीव गांधी आए थे प्राइम मिनिस्टर, है ना, और उस वक्त के अकाली दल के चीफ ने एक अकॉर्ड साइन किया था कि सर हम एक नया ट्राइब्यूनल बनाएंगे, एक कोर्ट है, ट्राइब्यूनल क्या होता है, तो कोर्ट ऑफ मैजिस्ट्रेट है ना, जज साहब बैठेंगे वहां पे और वो एसेस करेंगे पानी को, कितना पानी है, कैसे शेयर किया जाना चाहिए वगैरह वगैरह। अब इस कैनल से क्या होगा, अगर ये कैनल आपके पास में कंप्लीट होती है 200 किलोमीटर की, तो इससे बेसिकली जो है आप, अ, पानी को शेयर कर पाएंगे, sharing the, uh, waters of the river like Ravi, Beas to those two states as well. तो इसका एक लॉन्ग लेइंग आपके पास में, अ, पूरा है, इसका इन्फोग्राफिक्स है वाटर डिस्प्यूट्स का, वह दिया गया है। अब वापस कहीं ना कहीं यह सामने देखा जा रहा है फ्रंट पेज के ऊपर। Punjab, many areas in Punjab go dry after 2029. The states has already overexploited the groundwater. Irrigation बहुत ज्यादा किया है ग्रीन, अ, रेवोल्यूशन के टाइम से, ग्रीन रेवोल्यूशन के टाइम से ये ज्यादा चल रहा है इनका, है ना। तो भूमिगत जल तो खत्म हो गया और लगभग 80% जो है पंजाब का एरिया जो है वहां पे पानी को बहुत ही ज्यादा इन्होंने एक्सेस में यूज कर लिया गया। तो गवर्नमेंट कह रही है कि अगर हमने पानी को शेयर किया तो बेसिकली स्टेट के अंदर तो एग्रीकल्चर इंपॉसिबल हो जाएगा। जबकि हरियाणा क्या कह रहा है, हरियाणा कह रहा है कि हमने बेसिकली इरिगेशन के लिए, Haryana said that providing the irrigation is tough for the state and there was a problem of drinking water. के सर इरिगेशन, सिंचाई, खेती तो भूल जाओ, पानी पीने के लिए नहीं है हमारे पास में, और ग्राउंड वाटर है वो तो वैसे ही 1700 फीट से नीचे चला गया है। तो हरियाणा भी कंट्रीब्यूशन, अ, बोलता है कि सर हमारे पास में we have contribution to the central food pool, arguing that it is being denied the rightful share in the water as assessed by the tribunal. Haryana कह रहा है भाई हमारे यहाँ पे भी जो उपज होती है, है ना, और वो खाली हम हरियाणा वाले अकेले नहीं खाते, पूरे भारत में जाता है, तो बोले हमें पानी क्यों नहीं दिया जा रहा है। हरियाणा पंजाब का यह वाटर डिस्प्यूट आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे जो प्रेसिडेंट है, है ना, ट्राइब्यूनल के, they sought the Supreme Court's opinion 2004 के अंदर, है ना, to act under the article 141 clause 1। तो आप एक और चीज बताएंगे कि what is article 141 clause 1, है ना, एक तो ये बताएंगे और एक बताएंगे मेरे को कमेंट में क्या होता है आर्टिकल 123। ये दोनों चीजें आज आप क्लास में कमेंट करके बताएंगे मेरे को क्लास के उपरांत। तो यहाँ पे इन्होंने फिर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था, ही जंग द 2004 का कानून, और उन्होंने कहा था कि इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, और सुप्रीम कोर्ट ने स्क्रैप किया Punjab termination of the water agreement 2004 के सर पंजाब एक तरफा बेसिकली जो है सारे वाटर एग्रीमेंट को टर्मिनेट नहीं कर सकता। जल समझौता समाप्ति अधिनियम को सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया था यूनिलेटरली, और पंजाब को basically that allowed the Punjab to stop sharing Ravi Beas water to the other states. तो यहाँ पे आ, आ, ये इस तरीके से जो है सतलज यमुना लिंक कैनल जो है, एस वाई एल कैनल जो है आपके पास में, ये बॉर्न ऑफ कंटेंशन है हरियाणा और पंजाब को लेकर के। तो शुरू कब से हुई? जब से पंजाब हरियाणा का बंटवारा हुआ, रीऑर्गेनाइजेशन हुआ, है ना। तो अब नाइनटीन नाइंटी, 1977 में बेसिकली क्या होता है, मुद्दा आपके पास से जाता है कि सर यहाँ पे एक कैनल बनाई जाएगी। 80 के अंदर बेसिकली जो है हरियाणा तो अपना पोर्शन पूरा कर देता है, पंजाब जो है डेडलाइन स्किप करता है, क्योंकि पंजाब को पता है कि सर यहाँ से यहाँ तक अगर एक कैनल बननी है तो ये हरियाणा ने तो अपनी जो है नहर बना ली, अब पंजाब अपनी नहर नहीं बना रहा। रीजन क्या बता रहा है वो, कभी बोल रहा है कि सर कुछ, कभी फाइनेंस, कभी कुछ, कभी कुछ। अब उसको पता है एक बार ये कैनल नहर बन गई तो सर पानी जो है वो पंजाब से हरियाणा के अंदर फ्लो होने लग जाएगा। 2004 में फिर पंजाब ने क्या कहा, ओके ओके जो भी एग्रीमेंट था मैं उससे बाहर आ गया, तो उसने खुद ने ये कानून बना लिया था। सुप्रीम कोर्ट में गया फिर हरियाणा, सुप्रीम कोर्ट मना करता है कि पंजाब को कैसा कोई कानून नहीं बना सकते और इस रिवर को आगे जाने दो, सतलज यमुना लिंक कैनल को आगे जाने दो आपके पास में, है ना। चलो, so water is a state subject, याद रखना। जल आपूर्ति, सिंचाई, नहरें, जल निकासी, तटबंध, जल भंडारण, जल शक्ति के संबंध जो है वह स्टेट लिस्ट में आते हैं। सेवंथ शेड्यूल जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, उसके अंदर एंट्री नंबर सेवन में स्टेट लिस्ट के अंदर देखने को मिलेगा आपके पास में। सो 56 जो है वो यूनियन लिस्ट के अंदर एक एंट्री है, केंद्र सरकार के पास में भी कुछ ताकत है, वो रूल रेगुलेट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? For regulation and development of interstate river and the river valleys. के सर आप कोई भी ऐसी नदी या नदी घाटी जो दो राज्यों में है, हाँ, अब उसके, उसके लिए आप विनिमयन, रेगुलेशन या विकास डेवलपमेंट का कार्य कर सकते हैं। आर्टिकल दो सौ बासठ पार्लियामेंट को भी पावर देता है कि आप कानून के द्वारा एडजुडिकेट कर सकते हो कोई डिस्प्यूट को, कंप्लेंट को, है ना, अगर कहीं पे भी आपके पास में इंटरस्टेट रिवर या वैली या वाटर डिस्प्यूट का इश्यू आता है तो आर्टिकल 262 के अंदर ही बेसिकली पार्लियामेंट फिर ट्राइब्यूनल्स का निर्माण करती है। आर्टिकल 143 क्लॉज 1 में प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट से भी एडवाइस ले सकते हैं। जब भी प्रेसिडेंट को लगेगा कि सर कोई कानूनी विषय है और इस पे बेसिकली मेरे को जो है पब्लिक इंपॉर्टेंस का मुद्दा है, तो मुझे कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट से भी राय ले लेनी चाहिए। अब सुप्रीम कोर्ट चाहे तो राय दे या ना दे, और सुप्रीम कोर्ट जो राय दे वो जरूरी नहीं कि प्रेसिडेंट साहब माने या न माने, ठीक है, बस इतना सा मुद्दा था। अब अगली बात है कि first public sector caravan park in Kerala to bring in more tourist to the Bekal Fort. तो यहाँ पे सून गवर्नेंस के अंदर बेसिकली आप एक एग्जांपल के रूप में दे सकते हैं कि कैसे हम टूरिज्म को आगे बढ़ाएँ, टूरिज्म को आगे बढ़ाएँ। बस दो लाइन लिख लेना इस वजह से। Soon tourist can feel the magnificent of the Bekal Fort, जो जहाँ पे मेरी मास्टर्स हुई, मैंने एमएससी जेनोमिक्स किया है केरला कासरगोड से, सेंट्रल यूनिवर्सिटी केरला का है कासरगोड में, <coughs> वहीं पे बेकल फोर्ट है, <coughs> एक किला है बहुत ही पुराना, इसका नाम है बेकल फोर्ट, बेकल किला। अब यहाँ पे बेसिकली जो है कैरावन लगने वाला है। From the comforts of the caravan as Kerala has decided to set up caravan park there, and the well protected fort on a hillock overlooking the Arabian Sea boasts the stunning architecture and the lush green environs. Right, ये है आपका Bekal fort. We have been there, हम लोग गए थे यहाँ पे जब पढ़ रहे थे।
Kerala tourism development corporation develop करने वाला है कैरावन पार्क को और कैंप शेल्टर को यहाँ पे बेकल के आसपास में। तो ये एक एग्जाम्पल हो सकता है। केरला जो है आपके पास setting up the caravan park at the Bekal Fort, है ना, केरला पार्क यहाँ पे स्थापित करने वाला है। स्टनिंग आर्किटेक्चर के कारण बेकल फोर्ट जाना जाता है। पूछा जाएगा बेकल फोर्ट कहाँ स्थित है, कासरगोड केरला में, ठीक है ना, अरब सागर के तट के पास में। दैट्स इट, सिंपल सी चीज है। पब्लिक सेक्टर कैरावन पार्क यहाँ पे केरला के अंदर आने वाला है। एस्टिमेटेड कॉस्ट लगभग डेढ़ करोड़ रुपए के आसपास भी रहने वाली, पॉपुलर है आपके पास में। Currently there is only one private caravan park in the Vagamon, है ना, और एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज के कारण कंस्ट्रक्शन डिले हुआ था और अब भविष्य में इसको बढ़ाने की बात की जा रही है। ये देखो lush green and very very pristine. So India looking to engage with the Maldives, Bharat जो है वो मालदीव्स के साथ में, इंडिया जो है मालदीव्स के, इंडिया मालदीव्स के साथ में नई सरकार, मालदीव्स में जो नई सरकार आई उसके साथ बातचीत करना चाहता है सभी मुद्दों के ऊपर। तो इंटरनेशनल रिलेशन पेपर टू में बेसिकली हम इसको पढ़ने वाले हैं, engaging the new Maldives government on the all issues. So ministry of the external affairs से बेसिकली यह स्टेटमेंट आया कि हम हर मुद्दे पे मालदीव्स के जो नए प्रेसिडेंट इलेक्ट है, क्या नाम है, मोहम्मद मुइजू, क्या नाम है इनका, मोहम्मद मुइजू, इनसे बेसिकली बात करना चाहते हैं, है ना। उसके उस बयान का जवाब देते हुए कहा कि भारत सभी मुद्दों पर मालदीव्स की नई सरकार के बीच में बात करने के लिए उत्सुक है, जिसमें भारत के सैन्य कर्मियों को द्वीप छोड़ने के लिए कहा गया था। इन्होंने बेसिकली क्या एक प्रेसिडेंट इलेक्ट ने बोला था कि भारत के जितने भी आदमी यहाँ पे काम कर रहे हैं, इवन सेना के लोग छोड़ के चले जाओ वापस, है ना। ये थोड़ा चाइना की तरफ है आपके पास में। Election result had been widely seen as an upset for India, और यहाँ पे that had close ties with the Ibu Solih. तो बेसिकली पहले थे आपके पास में इबू सोले है, है ना, तो यह अभी हारते हुए नजर आ रहे हैं और अभी ये मोहम्मद मिजू जो है वो जीतते हुए नजर आ रहे हैं। और मोहम्मद मिजू जो है इन्होंने पहले भी बोला था कि सर मेरे को भारत का हस्तक्षेप नहीं चाहिए माली के अंदर। तो भारत कह रहा है कि ओके भाई बात करते हैं, चलो आओ बैठो, will have a word with you. Male कहाँ है वो पता होना चाहिए, लक्षद्वीप और उसके दक्षिण में है, इंडियन ओशन में ही माले, मालदीव्स है ना, तो उसकी राजधानी है माले, मालदीव्स की। President elect Mohamed Muizzu recently stated Indian military person would be asked to leave the island. के सर भारतीय सैन्य कर्मियों को द्वीप छोड़ने के लिए कहा जाएगा। मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने कहा है कि we want to engage with the Maldives government, के सर हम सभी मुद्दों पर मालदीव सरकार से शामिल, अ, करने की इच्छा व्यक्त की है। और India High Commissioner to Male Munnu Mahavir met the President-elect Muizzu and delivered a congratulatory letter from Prime Minister Narendra Modi. तो बेसिक सी बात की गई है कि sir we will have a word, तो कोई कंफर्मेशन नहीं आया था यहाँ पे। 2018 में प्राइम मिनिस्टर मोदी ने अटेंड किया था प्राइम मिनिस्टर इबू सोले के इनॉग्रेशन सेरेमनी को, है ना। अब पांच साल बाद में वापस इलेक्शन में 2023 में तो ये इबू सोले हार चुके हैं, ठीक है ना, याद रखेंगे। तो Muizzu's Victory is then run off election has been seen as upset of the India, है ना। और ऑब्वियसली अब आपको कम से कम ये पता होना चाहिए कौन कहाँ का राष्ट्राध्यक्ष है, इसके बारे में थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। You should be known about it, you should be known about this. चलो, shall we move forward? Strategic important क्या है कि 70 नॉटिकल माइल दूर है मिनिकॉय आइलैंड से, 300 नॉटिकल माइल दूर है ये इंडिया के मेनलैंड वेस्ट कोस्ट से। और कॉमर्शियल सी लेन्स रनिंग करती हैं इंडियन की, यहाँ से लगभग 8 डिग्री से लेकर के 1 डिग्री चैनल्स वो इसी के पास में से, मालदीव्स के पास में से। तो जियोपॉलिटिकल इश्यूज भी हैं, तो सी लेन ऑफ कम्युनिकेशन की सिक्योरिटी के लिए ये जरूरी है। कहीं ना कहीं अगर पायरेसी से लड़ना है, सी बेस्ड टेररिज्म से लड़ना है तो भी मालदीव्स के साथ में होना जरूरी है। और आपको फ्री, कंफ्लिक्ट फ्री जोन बनाना इंडियन ओशन को तो मालदीव्स का साथ में होना जरूरी है, ठीक है ना। Restoring its status as the sea of tranquil, कहीं ना कहीं आपके पास में इन महासागर को संघर्ष मुक्त क्षेत्र बनाना है, शांत रखना है, तो महाद्वीप का कहीं ना कहीं जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस है उसको साथ रखना जरूरी है। और फिर इंडिया ब्लू इकोनॉमी की तरफ भी तो जा रहा है, नीली अर्थव्यवस्था की तरफ, है ना, तो वहां पे व्यापार को बढ़ावा देना होगा, तो उसमें भी माली, मालदीव जरूरी है। फिर चाइना एंगल भी आ जाता है कि चाइना का एक स्ट्रेटेजिक फुटप्रिंट है इंडिया के नेबरहुड में, वो बढ़ रहा है। अभी मालदीव एक एग्जाम्पल है, है ना। स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के अंतर्गत वो मालदीव को साउथ एशिया के अंदर बेसिकली मार्क करता है, है ना, अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाएगा अब चाइना वहां पे। इंटरनल सिक्योरिटी एंगल से वहां देखा जाए तो रेडिकलाइजेशन बढ़ रहा है, इस्लामिक स्टेट के टेररिस्ट ग्रुप्स का एक्टिविटीज नेटवर्क माले में काफी बढ़ चुका है। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी वहां पे देखने को मिला था। अभी आपके पास में इस्लामिक रेडिकलिज्म के कई आइलैंड नेशन पे बॉम्ब ब्लास्ट और अटैक्स भी हुए थे दोस्तों। It gives the possibility to the remote Maldivian island to be used as a launch pad, कि सर मालदीव्स को एज अ लॉन्च पैड की तरह यूज किया जा सकता है, है ना, भारत पे हमले करने के लिए, ठीक है ना, फ्यूचर के अंदर। 10 reasons why Maldives is important. Strategically located, China और इंडिया के बीच में बेसिकली आपके पास में एक सिग्निफिकेंसली एक तरीके से हार्ट ऑफ इंटरनेशनल जियोपॉलिटिक्स रहा हुआ है, है ना। प्री एमिनेंट है साउथ एशियन पावर में, नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर है इंडिया, तो इंडिया को मालदीव्स को साथ में लेके चलना होगा। फिर आपके पास में सेंसरशिप की बात की गई है। देखिए इंटरनेशनल रिपोर्ट्स और इंडाइसेस जो हैं उसके बारे में कई बार पूछा जाता है। तो एक रिपोर्ट आई है द फ्रीडम हाउस रिपोर्ट, है ना। इसने क्या कहा है कि India resorting to AI enabled digital repression. Sir India artificial intelligence का अगर पूछा जाए कि सर सकारात्मक यूज तो कहीं है, अब नकारात्मक यूज पूछा जाए तो बता सकते हो आप, क्या बता सकते हो कि सर यहाँ पे सेंसरशिप की जा रही है। सेंसरशिप का क्या मतलब है सर, आप इंफॉर्मेशन को कर्टेल कर देंगे, आप डिजिटली बेसिकली जो है लोगों को दमन कर देंगे। तो इसमें it find that that the environment for a human right online has deteriorated in 29 countries. और रिपोर्ट बेसिकली डेवलपमेंट बताती है 2022 से 2023 के बीच का। इसमें भारत का भी बताया गया है, भारत का भी बेसिकली जो है स्कोर लगभग पार्टली फ्री के अंदर आया है 50 के आसपास में। तो समझते हैं फ्रीडम हाउस के द्वारा लाई गई इस रिपोर्ट का। The report by Freedom House, Washington based NGO है ये फ्रीडम हाउस, है ना। इन्होंने अपनी रिपोर्ट के अंदर बेसिकली बताया है कि जो ग्लोबल इंटरनेट फ्रीडम है ना, वह कहीं ना कहीं नीचे गिरती जा रही है।
और एनवायरनमेंट है जो ह्यूमन राइट्स के लिए ऑनलाइन है ना, तो जो आपके पास में मानव अधिकारों के लिए जो भी ऑनलाइन माहौल है वह धीरे-धीरे खराब हो गया है। केवल 20 देशों में ही बेसिकली जो है आपके पास में नेट गेन्स देखने को मिले। तो रिपोर्ट का टाइटल है फ्रीडम ऑन द नेट 2023। कौन जारी करता है? फ्रीडम हाउस, जो एनजीओ है वॉशिंगटन यूएसए बेस्ड। ये कह रहा है कि सर कहीं न कहीं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को, कृत्रिम बुद्धिमत्ता को, एआई को यूज किया जा रहा है रिप्रेसिव पावर के रूप में, है ना। It raise the red flag on the increasing the artificial intelligence by governments for censorship and spread of disinformation, है ना। गवर्नमेंट सेंसर कर देती है कुछ चीजों को, राइट, रोक देती है कि सर ये, ये जानकारी जाएगी, ये जानकारी नहीं जा सकती। कुछ वेबसाइट्स बैन होती है, कुछ एप्लीकेशन बैन कर दी जाती है, है ना। कई बार मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन ना फैले, तब कोविड के टाइम हमने कई वेबसाइट्स को रोक दिया था आपके पास में। तो इसमें इंडिया देखो फ्रीली कौन सा, आइसलैंड, यूके, जर्मनी, यूएसए को बोला गया है। Partly free Brazil, Sri Lanka, India, Pakistan, इनको पार्टली फ्री बोला गया। और पाकिस्तान तो बिल्कुल फ्री नहीं है, पाकिस्तान में कुछ भी नहीं लिख सकते तुम, ऑनलाइन धर लिए जाओगे। तो freedom on the net report के बारे में आपको जानकारी रखनी है, कौन जारी करता है, बस बेसिक्स ही है, इसके ज्यादा कुछ नहीं। मेंस में एग्जाम्पल के रूप में ले सकते हैं। सेंसरशिप इंडिया में बढ़ती जा रही है। चाइना जो है आपके पास में वर्ल्ड का वर्स्ट एनवायरमेंट रहा है इंटरनेट फ्रीडम को लेकर के, ठीक है ना। बस इतनी सी बात है, इसको आपको सहज शब्दों में लिखना आना चाहिए। दैट्स इट। प्रैक्टिस क्वेश्चन कर, करके आप आंसर जरूर बताइएगा दोस्तों मेरे को। Which of the following statement about the Nobel Prize is true? तो Nobel Prize is awarded annually, क्या ये हर साल लिया जाता है? क्या ये हर साल दिया जाता है? जी sir. It is presented in the Oslo Norway while the other Nobel Prizes are awarded in the Stockholm Sweden. बिल्कुल सर, तो पीस प्राइज ओस्लो में दिया जा रहा है आपके पास में, और बाकी के जो भी प्राइजेस हैं वो स्टॉकहोम में दिए जा रहे हैं, ठीक है ना। तो पीस ओस्लो में, बाकी सारे प्राइज स्टॉकहोम के अंदर, और ये याद रहना चाहिए। पीस वाला प्राइज जो है वो नॉर्वे ओस्लो के अंदर है, बाकी स्वीडन की स्टॉकहोम के अंदर है। फिर आपके पास में कुछ वेटलैंड्स के बारे में आर्द्र भूमि का नाम दिया गया, फिर उनके कौन से रिवर्स में कन्फ्लुएंस होता है उसकी बात की गई। हरिके वेटलैंड कहाँ है? ब्यास और सतलज के पास। केवलादेव कहाँ है आपके पास में? बनास के पास है क्या? कोलेरू कहाँ है? मूसी और कृष्णा के पास में है क्या? तो इसमें से करेक्टली मैच जो है वो मात्र है एक, हरिके वेटलैंड जो है वह ब्यास और सतलज नदी के कन्फ्लुएंस पे है, ब्यास सतलज नदी के संगम पे। India is a member of which of the following? यहां पे आपको पता होगा Asia Pacific Economic Cooperation, APEC नहीं sir, Association of the South East Asian Nation, Association of South East Asian Nation ASEAN नहीं सर, आसियान का मेंबर भी नहीं है, आसियान के साथ खाली एफटीए कर रखा है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, मेंबर नहीं है हम। फिर ईस्ट एशिया समिट, हाँ ईस्ट एशिया समिट में हम पार्ट है। Which of the, uh, which monument of the Kerala is a UNESCO World Heritage Site? तो केरला के अंदर आपको पता होगा ना चाहिए पद्मनाभपुरम स्वामी, तो पद्मनाभपुरम स्वामी जो पद्मनाभम टेम्पल जो है आपके पास में है ना, पैलेस जो है वह यूनेस्को का विश्व धरोहर स्थल है केरला के अंतर्गत। दैट्स इट। फंडामेंटल राइट्स के बारे में कुछ प्रश्न है आपके पास में, मौलिक अधिकारों को लेकर के। कौन सा पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का जो रिफ्लेक्ट करता है principle and the provision of the universal declaration of the human right? तो मानव अधिकारों के सार्वभौम घोषणा 1948 के डिक्लेरेशन के सिद्धांतों को, प्रावधानों को कौन प्रतिबिंबित करता है? तो सर क्या प्रियम्बल बात करता है इसकी? जी सर। क्या डीपीएसपी राज्य के नीति निर्देशक तत्व? यस सर। क्या फंडामेंटल ड्यूटीज बात करती है? जी सर। ये तीनों ही बेसिकली मानव अधिकारों की ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं। एक मेंस का क्वेश्चन है, how is present state of food industry in India responsible for rising case of the diabetes, what can be done for creating a more responsible food industry, है ना। पहले तो कारण बताओ और उसका फिर निजात बताना। ये दो भाग है, 250 शब्दों में लिखना है। आंसर सबमिट करेंगे जे जे सर पी डब्ल्यू UPSC पे, टेलीग्राम पे जाकर के यहाँ पे आप अपना आंसर सबमिट कर पाएंगे दोस्तों। With this being said, thank you. अच्छा, अब हम मिलने वाले हैं वापस मंडे को। Will meet again on Monday, और मंडे को, सोमवार को हम वापस शाम को, अ, 5 बजे इसी डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। वीकेंड को अच्छे से यूज करना, सारे क्लासेस को रिवाइज करना। टिल देन थैंक यू, जय हिंद, सर्वदा शक्तिशाली and God bless you all.